Hello guys, welcome to Charapona. Charapona में आप सबका फिर से एक बार स्वागत है। तो दोस्तों, लास्ट कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों के सामने एक वीडियो लेके आया था, जिस वीडियो में मैं आप लोगों के सामने ये रखा था कि किस तरह से सुशांत सिंह राजपूत के साथ एक जन बात करके गया था रात को, और उसी रात के बाद सुशांत सिंह राजपूत के साथ ये हादसा हो गया था। और इसके डिटेल में वो जो रिकॉर्डिंग था, वो रिकॉर्डिंग भी मैं आप लोगों के लिए अपलोड कर दिया था ताकि आप लोगों को समझने में सुविधा हो। और उसके पहले दिन जो लोग मेरे चैनल की रेगुलर व्यूअर है उन लोगों को पता होगा कि उसके पहले दिन मैंने बात किया था कि सुशांत सिंह राजपूत की घर का वो पार्टी को लेके, क्योंकि दोस्तों आप में से बहुत सारे लोगों को यह पता होगा कि मैं हर एक वीडियो में यह कोशिश करता हूं कि कैसे सुशांत सिंह राजपूत की ये केस को सॉल्व किया जाए और कैसे इस केस को और एक स्टेप आगे लेके जाया जाए इन्वेस्टिगेशन के लिए। तो जिसके कारण नए नए तरीके से इस केस को सॉल्व करने की कोशिश मैं ढूंढता रहता हूं। उसी के साथ साथ दोस्तों, जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं वो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाले दिनों में सुशांत सिंह राजपूत की जस्टिस के इस दौर में मैं और आप एक सैनिक बन सकते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, आज के टॉपिक के ऊपर आते हैं कि जिस पॉइंट पे मैं था कि सुशांत सिंह राजपूत की घर का जो पार्टी था, यानी जो पार्टी हुआ था, जो लेके बहुत सारा इशू भी उठा था कि सुशांत सिंह राजपूत के घर पार्टी हुआ था, कोई कोई इसके अगेंस्ट था कि नहीं पार्टी नहीं हुआ था, और किसी ने किसी ने इसको सपोर्ट किया था कि हाँ चलो उनके घर पार्टी हुआ था, मैं ही देखा था। तो ऐसा बहुत सारे मतभेद हम लोगों को देखने के लिए मिला था। और मैं मेरा लास्ट वीडियो में मैं आप लोगों के सामने यह भी जिक्र किया था कि सुशांत की घर की पार्टी को लेके दो तरह की थ्योरी आते हैं। एक, सुशांत के घर में ही पार्टी हुआ था, दूसरा, वो पार्टी सुशांत के घर में नहीं, वो पार्टी हुआ था डिनो मोरिया के घर पर। तो आज हम बात करेंगे उसी पॉसिबिलिटीज को लेके कि वो पार्टी डिनो मोरिया के घर में ही अरेंज किया गया था। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं इस क्लू के ऊपर आता हूं, वो सबूत के ऊपर आऊंगा जो सबूत कुछ महीने पहले हम लोगों के सामने आया था, यानी सुशांत सिंह राजपूत की घर की बगल में जो नेबर रहती थी, वो नेबर ने यह डिस्क्लोज किया था कि सुशांत सिंह राजपूत के घर में उस रात साढ़े नौ बजे के बाद कोई भी लाइट नहीं जल रहा था। यानी उन्होंने ये कंफर्म किया था कि सुशांत सिंह राजपूत के घर उस दिन या फिर उस रात कोई भी पार्टी नहीं हुआ था। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्लू, यानी वो चाचा, वो चाचा ने भी यह कंफर्म किया था कि उन्होंने सुशांत सिंह राजपूत के साथ रात 12 या फिर साढ़े बारह के आसपास उन्होंने उनके साथ बात किया था।
तो मतलब इनकी बातों से और इनकी बयान से, क्योंकि मैं इस पे नहीं जा रहा हूं कि उन दोनों की बयान सच है या फिर नहीं, मैं जा रहा हूं उन दोनों की बयान के ऊपर कि उन दोनों ने कुछ ऐसा बात कहा है, उसी बात के हिसाब से अगर कैलकुलेशन किया जाएगा तो आराम से देखा जा सकता है कि सुशांत सिंह राजपूत के घर पे कोई भी पार्टी नहीं हुआ था। तो फिर वो पार्टी हुआ कहां? डिनो मोरिया के घर पे, क्योंकि पॉसिबिलिटीज यही बचता है, क्योंकि सुशांत सिंह राजपूत की घर से कई मिनटों की दूरी में है डिनो मोरिया के घर, और डिनो मोरिया के साथ वो पप्पू का, जिनका बर्थडे था उस दिन, उनका बहुत गहरी संबंध है। और उसी के साथ साथ सुशांत सिंह राजपूत को खत्म करने के लिए वो सारे के सारे कल्प्रिट्स एक ही छत के नीचे आ चुका था कि सुशांत सिंह राजपूत को खत्म करना है, क्योंकि सुशांत सिंह राजपूत उन लोगों के लिए एक चैलेंज बन चुका था। और सबसे बड़ी चीज, सुशांत सिंह राजपूत उन लोगों के लिए एक डर बन चुका था, और जिस डर को खत्म करने के लिए, क्योंकि अगर वो डर जिंदा रहेगा तो फिर वो लोग मारा जाएगा, और जिसके कारण अगर उन लोगों को जिंदा रहना है तो फिर सुशांत नामक उस डर को मिटाना होगा जड़ से, और जिसके लिए उनके घर पे शायद ये काम करना उतना आसान नहीं था। तो जिसके कारण, क्योंकि क्लूज भी कहीं ना कहीं ऐसे ही सेट होते हैं दोस्तों। देखिए एक बार, सुशांत सिंह राजपूत को उनके घर से निकलने के लिए वो सीसीटीवी कैमरा शायद ऑफ किया गया था, और सुशांत सिंह राजपूत को कुछ ना कुछ करने के बाद, मैं कोई भी चीजों के ऊपर स्ट्रांगली बिलीव नहीं करता हूं और स्ट्रांगली मैं बात नहीं कर सकता हूं जब तक कोई भी प्रमाण ना आ जाते मेरे हाथ पे, क्योंकि अगर मैं कहूं कि सुशांत सिंह राजपूत के साथ यही हुआ है, मेरे पास कोई एविडेंस नहीं है, तो जिसके कारण यह कहना गलत होगा। तो हो सकता है कि सुशांत सिंह राजपूत को कुछ कर देने के बाद वो लोगों ने सीसीटीवी कैमरे ऑफ होने की मदद लेके, वो सहारा लेके सुशांत को उनके घर में घुसाया था। और हालांकि उस टाइम पे सीसीटीवी कैमरा ऑफ था, तो ये कैलकुलेशन कोई भी लगा लेगा कि सुशांत उस टाइम पे शायद सेंस में नहीं था या फिर सुशांत इस दुनिया में ही नहीं था। तो इन दोनों में से कोई भी एक पॉइंट होगा। अभी मुद्दा यह है कि डिनो मोरिया के घर पे जो पार्टी हुआ था वो तो कोई भी एक्सेप्ट नहीं करेगा। अभी के दिन आके अगर उन लोगों से पूछताछ किया जाएगा कि वो पार्टी या फिर पार्टी के बारे में कुछ भी अगर पूछताछ किया जाएगा, कोई भी एक्सेप्ट नहीं करेगा। कौन करेगा, कौन बेवकूफ बनेगा? तो ये चीज को सब कोई इग्नोर करेगा। पर कुछ ना कुछ ऐसे फुटेज वगैरह ऐसे भी होंगे जिस फुटेज को कलेक्ट करके ये देखा जा सकता है कि सुशांत सिंह राजपूत की अपार्टमेंट से कौन-कौन निकला था, और डिनो मोरिया के घर की जो आसपास का फुटेज है वो सारे के सारे निकल के ये देखा जा सकता है कि उस रात डिनो मोरिया की घर के आसपास का जो महफिल था वो कैसा था। तो इससे ही कैलकुलेशन आराम से लगाया जा सकता है कि वो पार्टी कहां हुआ था, कौन-कौन उस पार्टी में आया था।
बहुत कुछ जान सकते हैं अभी भी। मैंने जैसे कि मेरा कुछ वीडियो में ये ज़िक्र किया था कि सुशांत सिंह राजपूत की केस में जो लोग चिल्ला चिल्ला के कहते हैं कि उनकी केस में कोई भी प्रमाण, कोई भी सबूत नहीं बचा है, वो लोगों ने सब कुछ मिटा दिया है, गलत। वो लोगों ने ऐसा बहुत सारे सबूत है, वो तो दूर की बात, उनकी बाप भी आके कभी मिटा नहीं सकता। ऐसा बहुत सारा सबूत भर भर के है सुशांत सिंह राजपूत की केस में अभी भी, और वो सबूत रहेगा। कोई भी अगर अपनी दिल से चाहे कि सुशांत सिंह राजपूत की केस को सॉल्व करना है तो ये कोई बड़ा चैलेंज नहीं है दोस्तों। और उसी के साथ साथ इतना दिन से केस स्टडी करते हुए ये मैं कंफर्म लगभग हो ही चुका हूँ कि वो पार्टी सुशांत सिंह राजपूत के घर नहीं हुआ था, और उस पार्टी का जो मेन मकसद था, यही मैं जानने की कोशिश कर रहा हूँ कि क्या वो पार्टी को सुशांत सिंह राजपूत को खत्म करने के लिए अरेंज किया गया था, या फिर सुशांत सिंह राजपूत को उस पार्टी में डिसाइड किया गया था कि मार देंगे। इन दोनों में से जो भी होगा, इस केस के ऊपर भी मैं आप लोगों से डायरेक्टली और डिटेल में बात करूँगा कि क्या सुशांत सिंह राजपूत को पहले से ही पता था कि दिशा सालियान की कातिल उस पार्टी में मौजूद है, या फिर सुशांत सिंह राजपूत को उस पार्टी में जाने के बाद यह महसूस हुआ कि दिशा सालियान की कातिल यह है। तो दोनों में से कुछ एक पॉसिबिलिटीज हो सकते हैं, पर सुशांत सिंह राजपूत को एज ए, जैसे कि मैंने बोला कि वो एक डर सा हो गया थे उन लोगों के लिए, और जिसके कारण सुशांत को खत्म किया गया था। और ये जो केस है, इस केस को अगर आप बहुत अच्छे तरीके से स्टडी करेंगे, एक के बाद एक चीज को अगर आप देखेंगे, तो ये नेचुरल सी बात है कि नहीं हो सकता है सुशांत सिंह राजपूत के घर में पार्टी का जो थियोरी है वो नहीं बन सकता है। वो पार्टी जो है वो डेफिनेटली कहीं ना कहीं डिनो मोरिया के घर का हुआ था, और डिनो मोरिया का नाम इस केस में बार बार किस लिए आ रहा है, यही एक सबसे बड़ी चीज है दोस्तों। जहाँ पे धुआँ उठता है वहाँ कहीं ना कहीं आग लगा ही है, और जिसके कारण डिनो मोरिया के नाम, डिनो मोरिया के नाम क्यों आया? शाहरुख खान का नाम आ सकता था, अमिताभ बच्चन का नाम किस लिए नहीं आया, अनिल अंबानी का नाम किस लिए, नरेंद्र मोदी का नाम किस लिए नहीं आया, डिनो मोरिया का नाम किस लिए आया है? यही सबसे बड़ी सवाल है। मतलब बाबू तुम कुछ ना कुछ झोल तो किए हो, नहीं तो तुम्हारा नाम इस केस के साथ नहीं जुड़ता। तो दोस्तों इस चीज के ऊपर आप लोग सोचिएगा, और उसी के साथ साथ आप लोग क्या सोचते हैं मुझे कमेंट सेक्शन पर कमेंट करिएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आप लोगों से यह कहना चाहता हूं कि ये जो पार्टी है वो डिनो मोरिया के घर पे ही हुआ था, क्योंकि इतना सारा एविडेंस को मिला के। उसी के साथ साथ आप लोगों के सामने बहुत जल्द मैं ये रखने वाला हूं कि इस पार्टी के पहले क्या सुशांत सिंह राजपूत को पता चल चुका था कि दिशा सालियान की कातिल उस पार्टी में है, या फिर सुशांत सिंह राजपूत को उस पार्टी अटेंड करने के बाद जाके पता चला कि दिशा सालियान की कातिल इस पार्टी में मौजूद है।
इस दोनों में से दोनों थ्योरी को लेके ही मैं आप लोगों के सामने पूरा डिटेल में बात करूंगा। तो दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि इस पार्टी में क्या Dino Morea का हाथ है? और इस वीडियो के द्वारा मैं सीबीआई से भी यही विनती करूंगा कि जो कल्प्रिट्स के नाम उन्होंने सोच लिया है या फिर जो कल्प्रिट्स के नाम उन्होंने तैयार किया है, उन नाम की लिस्ट में और एक नाम शामिल किया जाए, वो है Dino Morea का नाम, क्योंकि उनको भी छूट नहीं देना चाहिए, उनसे भी सच उगलना ही चाहिए कि आखिर में वो सच किया है, क्योंकि Dino Morea का नाम ऐसे ही हवा पे नहीं आया है दोस्तों। तो दोस्तों बस इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे मेरा नेक्स्ट किसी वीडियो पे। टिल then सब कोई खुश रहिएगा, बढ़िया रहिएगा।